अर्ध मत्सेंद्र आसन पत्थम दंडासन में बैठ जाएं और अपनी रीड की हट्डी को बिल्कुल सीधा रखें बाएं पैर को मोड़ें और दाएं गुटने के उपर से लाकर बाएं पैर को जमीन पर रखें अब दाहिने पैर को मोड़ें और पैर को बाएं नितम के निकट जमीन पर आराम से रखें बाएं पैर के उपर से दाहीने हाथ को लाएं और बाएं पैर के अंगुठे को पकड़ें सांस छोड़ते हुए धड़ को जितना संबभ हो उतना मोड़ें और गर्दन को भी मोड़ें जिससे की बाएं कंदे पर दृष्टी केंद्रित कर सकें बाएं हाथ को जमीन पर टिका लें और सामने रूप से श्वास लें कुछ शन रुकने के प्रशाथ अपनी पूरुवत इस्तिथी में आ जाएं और यही क्रिया दूसरे पैर से भी दुहराएं इस आसन को करते वक्त यह ध्यान रखना है कि अपने शरीर के साथ जवर्दस्ति नहीं बरनी है यदि आपका धड़ पूरी तरह से आपसे ना मोडा जाए तो आप जवर्दस्ति ना करें अगर दाहिने हाथ से बाए पैर के अहुठे को पकड़ने में दिक्कत हो या किसी भी हाथ से किसी भी पैर के पकड़ने को पकड़ने में दिक्कत हो तो आप जबरदस्ती ना करें कोहनी को कोहनी को टिका के रखें गुटन ओपर इस आसन को करने से डाइबिटी, गब्स, सर्वाइकल, स्पॉंडिलाइटेज और मासिं धर्म की परेशानियों और अपच में भूत फायदा करता है झाल झाल झाल